हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो लेक्चर में Staphylococcus aureus के टॉक्सिन के बारे में बात करेंगे। इससे पहले के वीडियो लेक्चर में हम स्टेफाइलोकोकाई जो जीनस है उसकी स्पीसीज और Staphylococcus aureus की मॉर्फोलॉजी के बारे में बात कर चुके हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे वो वीडियो अवेलेबल है, आप देख लीजिए। तो आज हम टॉक्सिन के बारे में बात करेंगे, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, Staphylococcus aureus बहुत तरीके के टॉक्सिन और एंजाइम प्रोड्यूस करता है और ये टॉक्सिन और एंजाइम Staphylococcus aureus के लिए विरुलेंस फैक्टर की तरह काम करते हैं। और ये विरुलेंस फैक्टर होने आ, से ये जो हमारे बॉडी में Staphylococcus aureus डिजीज़ प्रोड्यूस करता है और डिजीज़ प्रोडक्शन में ये विरुलेंस फैक्टर इन्वॉल्व होते हैं। तो virulence factor means, virulency means होता है द डिग्री ऑफ पैथोजेनेसिटी. देखिए, जितना भी, जितने ज़्यादा विरुलेंस फैक्टर होंगे डिजीज़ की सिवियरिटी उतनी ही ज़्यादा होगी। तो it means severe disease के लिए रिस्पॉन्सिबल विरुलेंस फैक्टर होते हैं। तो आ, इसके हम कुछ टॉक्सिन की बात कर लेते हैं जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इसका जो पहला टॉक्सिन है वो हीमोलाइसिन, इसे हम कहते हैं haemolysin. It means haem means blood और लाइसिन मतलब होता है the break breakdown. तो ब्लड में हीम का मतलब ब्लड और लाइसिन मीन्स ब्रेकडाउन। तो ऐसे टॉक्सिन जो ब्लड को ब्रेकडाउन कर सकते हैं, ब्लड का ब्रेकडाउन कर सकते हैं और प्रिसाइसली अगर कहूँ तो आरबीसी का ब्रेकडाउन कर सकते हैं। तो उन टॉक्सिन, ऐसे कुछ toxin Staphylococcus aureus produce करता है। तो चार तरीके के अलग-अलग Haemolysin Staphylococcus aureus produce करता है, alpha, beta, gamma and delta. ये चारों टॉक्सिन एंडोटॉक्सिन सॉरी एक्सोटॉक्सिन है जो Staphylococcus aureus सिक्रीट करता है। तो सबसे पहले बात करते हैं अल्फा टॉक्सिन की। अल्फा टॉक्सिन या अल्फा लाइसिन ये मेनली एरोबिक कंडीशन में प्रोड्यूस होता है और जो बेसिकली प्रोटीन नेचर का होता है, प्रोटीन नेचर का होता है और एरोबिक कंडीशन में प्रोड्यूस होता है। ये एनारोबिक कंडीशन में प्रोड्यूस नहीं होगा, मींस ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही ये प्रोड्यूस होगा। और अगर हमें इसे इनएक्टिवेट करना है तो 60 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे हम इसे इनएक्टिवेट कर सकते हैं।
अब क्योंकि ये हीमोलाइसिन है तो ये क्या करता है, ये रैबिट एरिथ्रोसाइट्स यानी रैबिट आरबीसीज को ब्रेक डाउन कर सकता है, बट शीप और ह्यूमन आरबीसी में ये कम इफेक्टिव है। इनको, अ, ये ब्रेक डाउन तो करेगा लेकिन, अ, जितनी एफिशिएंसी से रैबिट आरबीसी को, अ, ब्रेक डाउन करता है उतनी एफिशिएंसी से नहीं, कम एक्टिव होता है अगेंस्ट, अ, शीप और ह्यूमन आरबीसीज के। ये हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम और मसल्स में इंजरी कॉज करता है अल्फा टॉक्सिन। इसके अलावा जब हम बीटा लाइसिन की बात करते हैं या बीटा टॉक्सिन की बात करते हैं तो ये, अ, शीप के लिए लाइटिक शो करता है, मतलब शीप के आरबीसी को ये ब्रेक डाउन कर सकता है, लेकिन ह्यूमन और रैबिट की रेड ब्लड सेल्स को ये नहीं ब्रेक डाउन कर सकता। तो लाइसिस जो है शीप की ये, अ, इनिशिएट होती है, होती है एट 37 डिग्री सेल्सियस, बट जो हमें ये दिखेगी ये एक कोल्ड टेम्परेचर पर दिखती है, और इसीलिए क्योंकि 37 पे इनिशिएट होती है लाइसिस होना और पूरी लाइसिस जो है होल लाइसिस या हम कहेंगे एपरेंट लाइसिस हमें कोल्ड टेम्परेचर पे दिखती है। तो इस फिनोमेना, इस फिनोमिना को कहते हैं हॉट एंड कोल्ड फिनोमिना। और बीटा लाइसिन ऐसा टॉक्सिन है या ऐसा हीमोलाइसिन है जो एरोबिक और एनारोबिक दोनों कंडीशन में बैक्टीरिया प्रोड्यूस कर सकता है। थर्ड जो लाइसिन मैंने बताया था आपको, gamma lysin. Gamma lysin act करता है किस पे? ह्यूमन, शीप और रैबिट एरिथ्रोसाइट्स पे, यानी रेड ब्लड सेल्स पे। और डेल्टा लाइसिन भी, अ, ह्यूमन, शीप और रैबिट की रेड ब्लड सेल्स को ब्रेक डाउन कर सकता है, इनका लाइसिस कर सकता है। अब सेकंड एक टॉक्सिन की बात कर लेते हैं जिसका नाम है ल्यूकोसिडिन। अब ल्यूकोसिडिन दो सब यूनिट से बना होता है, एक एस सब यूनिट और एक एफ सब unit. S means slow sub unit, F means fast sub unit. और ये दोनों कंपोनेंट क्या है हमारे पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स। पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स या इसे शॉर्ट में हम पीएमएन्स कहते हैं। ये हमें एक्चुअली उन सेल्स को डिनोट करता है, उन प्रिसाइसली उन डब्ल्यूबीसीज को डिनोट करता है जिसमें ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, लाइक न्यूट्रोफिल हो गए, अ, या बेसोफिल हो गए या, अ, इओसिनोफिल हो गए। तो इन सेल्स को ये डैमेज करता है और इसी के साथ साथ मैक्रोफेजिस को भी डैमेज करता है। तो, अ, आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि ये सेल्स जो हैं हमारे वो इम्यून सेल्स हैं, मींस हमारे इम्यून सिस्टम के सेल्स हैं ये, और इन सेल्स को क्या करता है, ये डैमेज करता है।
इसके अलावा एक थर्ड टाइप का टॉक्सिन सिक्रीट करता है जिसे हम कहते हैं एंटेरोटॉक्सिन। एंटेरोटॉक्सिन Staphylococcus aureus से होने वाली फूड पॉइजनिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो Staphylococcus aureus फूड पॉइजनिंग भी कॉज करता है और ये एंटेरोटॉक्सिन फूड पॉइजनिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और फूड पॉइजनिंग किसी इंसान में कैसे होगी? By the ingestion of contaminated food. अगर कोई फूड एंटेरोटॉक्सिन से कंटामिनेटेड होता है और हम उसे खा लेते हैं तो हमें क्या हो जाएगा? फूड पॉइजनिंग हो जाएगी। और इस फूड पॉइजनिंग के कुछ सिम्टम हो, हो सकते हैं, जैसे नोजिया हो गया, वॉमिटिंग हो गया, डायरिया हो गया। और ये सिम्टम्स दो से छः घंटे के बाद after consuming contaminated food, contaminated food consume करा और उसके दो से छः घंटे बाद ये सिम्टम्स आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो सिम्टम्स क्या हैं इसमें? नोजिया, वॉमिटिंग और डायरिया। तो इस तरीके के हमें सिम्टम्स नज़र आने लगते हैं। अभी तक आठ अलग तरीके के अलग अलग तरीके के एंटेरोटॉक्सिन आइडेंटिफाई हो चुके हैं। तो इसमें A, B, C one, C two, C three, D और ई, ये आठ तरीके के, और एच, एक और है एच, आठ तरीके के एंटेरोटॉक्सिन आइडेंटिफाई हो चुके हैं। और इन सब में से जो है सबसे ज़्यादा फूड पॉइजनिंग के केस में टाइप ए का टॉक्सिन, आठ में से टाइप ए जो है ये सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। मोस्ट ऑफ द केसेस में यही रिस्पॉन्सिबल है फूड पॉइजनिंग के लिए। ये एंटेरोटॉक्सिन हमारे जो गट के एंजाइम्स हैं उसके, उनके अगेंस्ट रेजिस्टेंट होते हैं। इसका मतलब यह है गट एंजाइम्स का इन एंटेरोटॉक्सिन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इसके अलावा they are resistance, resistant to boiling for thirty minute. अगर हम आ, किसी फूड में एंटेरोटॉक्सिन प्रेजेंट है और उसे हम थर्टी मिनट तक बॉईल करें तो उस बॉइलिंग पे भी थर्टी मिनट की बॉइलिंग पे भी एंटेरोटॉक्सिन पे इसका कोई असर नहीं पड़ता है। जबकि इस थर्टी मिनट तक बॉइलिंग अगर हम करते हैं तो अगर Staphylococcus aureus प्रेजेंट है तो वो किल हो जाएगा। तो यहाँ पे आप समझने वाली बात यह है कि टॉक्सिन इसका किल नहीं होगा, लेकिन अगर बैक्टीरिया प्रेजेंट है, Staphylococcus aureus प्रेजेंट है, तो वो थर्टी मिनट में बॉइलिंग पे किल हो जाएगा। एंटेरोटॉक्सिन जो है ये डायरेक्टली हमारे ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम पे इफेक्ट करता है और फिर कोई ना कोई हमें डिजीज़ प्रोड्यूस हो जाती है किसी भी ह्यूमन में। और इसके अलावा ये क्या करता है, टी लिम्फोसाइट्स को स्टिमुलेट करता है और टी लिम्फोसाइट जब ये स्टिमुलेट हो जाते हैं तो इंटरल्यूकिन्स और ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर ये रिलीज़ करते हैं और अल्टीमेटली इनके रिलीज़ होने से इंटरल्यूकिन्स ये एक्चुअली केमिकल मीडिएटर हैं और इनके रिलीज़ होने से इन्फ्लामेटरी रिएक्शन हमारे बॉडी में देखने को मिलती है, राइट। और ये एंटेरोटॉक्सिन एलाइजा और लेटेक्स एग्लूटिनेशन जो कि इम्यूनोलॉजिकल टेक्निक्स हैं, इनसे ये डिटेक्ट हो सकते हैं। ELISA stands for enzyme linked immunosorbent assay, इनसे ये डिटेक्ट हो सकते हैं। एक फोर्थ टाइप का टॉक्सिन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉक्सिन है, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम टॉक्सिन। जो टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम है इसमें कुछ हमें कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलते हैं, जैसे fever, hypotension, vomiting, diarrhoea and rash, skin पे रैश। इसके लिए मेनली इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं T S S T, toxic shock syndrome toxin one. जो first T S S T one है वो मोस्ट ऑफ द इलनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इसमें भी सेम मैकेनिज्म फॉलो होता है। ये टॉक्सिन क्या करता है, टी लिम्फोसाइट को स्टिमुलेट करता है और टी लिम्फोसाइट क्या करता है, इंटरल्यूकिन्स और ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर को रिलीज करता है और हमारी बॉडी में सीरियस इन्फ्लामेटरी रिएक्शंस देखने को मिलती हैं, जिस वजह से हमें डिजीज़ होने लगती है, हम बीमार पड़ने लगते हैं। एक फिफ्थ तरीके का टॉक्सिन स्टेफाइलोकोकस सिक्रीट करता है जिसका नाम है एक्सफोलिएटिव और एपिडर्मोलाइटिक टॉक्सिन। एक्चुअली ये दो तरीके के हो सकते हैं, टाइप ए या टाइप बी। जो टाइप ए है वो हीट स्टेबल टॉक्सिन है, जबकि type B heat labile toxin है। तो जो टॉक्सिन ए है इसका प्रोडक्शन क्रोमोसोम के पास होता है, तो इसका production, the production of type A और toxin A is mediated by chromosome, तो इसका कंट्रोल क्रोमोसोम के पास होता है, जबकि ये टाइप बी वाला जो टॉक्सिन है ये प्लाज्मिड मीडिएटेड होता है और प्लाज्मिड आपको पता है एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए है बैक्टीरिया का। तो ये क्या करता है, ये एपिडर्मल स्प्लिटिंग करता है और जिसकी वजह से एपिडर्मल स्प्लिटिंग की वजह से ब्लिस्टरिंग फॉर्म होती है और blistering ultimately staphylococcal scalded skin syndrome S S S S four time S है, staphylococcal scalded skin syndrome cause करता है और यही सीवियर फॉर्म फोर टाइम एस की सीवियर फॉर्म, इसे हम रिटर्स डिजीज़ कहते हैं, जो न्यूबॉर्न में देखने को हमें मिलती है।
तो it was all about the toxin produced by Staphylococcus aureus.